IPL 2024 में गुजरात से मुंबई पहुंचे Hardik पांड्या। जी हां दोस्तों, Hardik पांड्या गुजरात से अब mumbai indians में वापस गए हैं। तो दोस्तों सभी दसों टीमों ने कुल 173 खिलाड़ियों को रिटेन किया है और 89 खिलाड़ियों को रिलीज किया है। अब 19 दिसंबर को दुबई में होने वाली नीलामी में सभी फ्रेंचाइजी कुछ खिलाड़ियों को खरीद कर IPL 2024 के लिए अपनी टीम तैयार करेंगी। gujarat titans के कप्तान Hardik पांड्या आखिरकार रविवार को अपनी पुरानी IPL टीम mumbai indians में वापस लौट गए हैं। उनका बहत्तर घंटे के ड्रामे के बाद क्रैश ट्रेड के डील के साथ गुजरात से mumbai indians की टीम में जाना हुआ तय। इस ऑल क्रैश डील में कोई खिलाड़ी शामिल नहीं होता है। रविवार को पाँच बजे IPL की रिटर्न विंडो की समय समाप्त हो गई थी और उस समय तक गुजरात ने Hardik का नाम अपनी रिटर्न सूची में रखा हुआ था। हालांकि अभी तक औपचारिक कागजी कार्रवाई पूरी नहीं हुई है और इसलिए IPL व bcci ने इस फैसले को अपनी मंजूरी दे दी है। bcci के एक वरिष्ठ अधिकारी की ओर से IPL गवर्निंग काउंसिल के सदस्य ने कहा, शाम पाँच बजे के बाद Hardik का ट्रेड ऑफ पूरा हुआ और सौदा अब औपचारिक रह गया है और वह अब mumbai indians के खिलाड़ी है और यह एक ऑल क्रैश डील है। mumbai indians ने अपने ऑलराउंडर Cameroon Green को ऑल क्रैश डील के साथ royal challengers bangalore में डील किया है। मुंबई के पास Hardik को टीम में शामिल करने के लिए गुजरात के साथ ऑल क्रैश डील करने का पर्याप्त धन था। ग्रीन को पिछली नीलामी के दौरान mumbai indians ने 17.5 करोड़ रुपए में खरीदा था और Hardik पांड्या पिछले साल गुजरात के साथ जुड़े थे और इस साल भी टीम Hardik की कप्तानी में फाइनल तक पहुंची थी, लेकिन खिताबी मुकाबले के बाद चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के सामने हार गई थी और Hardik gujarat titans के साथ दो साल से और सभी टीमों ने अपने अपने रिटर्न और अपने अपने रिलीज खिलाड़ियों को घोषणा कर दी है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है अब gujarat titans का नया कप्तान कौन बनेगा? अपनी राय कमेंट में जरूर दीजिएगा। अगर दोस्तों हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाना मत।